हमारे साथ मौझूद हैं भाजपा के एक युवा कदावर नेता ये विधायक भी हैं साथ में संगठन की जिम्मेदारी बिने बाते हैं पूर्वी और पश्ची में उत्तर प्रदेश की राजनीती का एक बेजोड मेल क्योंकि इनका काउं है जन्दौली चिले की चकिया तैसील का भबूरा इनका जन्द जारकंड के डालत गंज में हुआ था उसके बाद प्रारंबिक सिच्छा मिरजापूर के सुरसती फिर लखनौ चले आये महानगर वायत से इंटर किया उसके बाद दिल्ली का रुक किया दिल्ली उनिवर्स्टी से ग्रेजुएशन किया और फिर नोईडा पहुंचे MBA करने के लिए इसके बाद 2001 के बाद राजनीती में कदम रखा भारती जनता पार्टी के युवा मोर्चा के विभिन पदों पर रहे जमीन पर बहुत संगर्श किया और करीब 16-17 साल तक जमीनी राजनीती के बाद 2017 में विधान सभा का चुनाव लड़ा नोईडा सीट को चुना नोईडा से चुनाव लड़ा और भारी भामत से जीत कर आए हम बात कर रहे हैं विधायक पंकत कि ज़ की जो आज माई साथ मौझूद हैं आई ये बात करते उन से और जानते हैं। उन पर चुनाव लड़ने की बार थी तो नोईडा का चुनाव क्यों गिया गया क्योंकि आप पुरे प्रदेश में आपका का अफी आशिश जी कई बार हम लोग मैं एकदम पार्टी का एक बहुत ही सामान्य कारिकरता हूँ और जब जब भी जब से ही मैं पार्टी में एक सक्रिय कारिकरता के रूप में मैंने काम शुरू किया पार्टी का जो भी आदेश होता है, जहां के लिए भी आदेश होता है, उधर की तरफ मैं रुख कर देता हूँ, एक जिम्मेदार कारिकर्ता के रूप में, मैं समझता हूँ कि मुझे यह करना भी चाहिए जो इतने 42 साल के बाद भी वहाँ पर नहीं पहुँच पाएं, उस इस्थिति में परिवर्ता हैं, होना चाहिए, और नौइडा के लोग जो अपिक्षा करते हैं, और नौइडा के बारे में जैसा पर्सेप्शन है, हम नौइडा को वैसा नौइडा बनाना चाहते हैं, साफ सुत्रा नौइडा हो, स्वस्थ नौइडा हो, करप्शन फ्री हमारा स्टेट देश और हमारा शहर हो इस तरफ मैं समझता हूँ कि जनता की भी अपेक्षा यही रहती है अपने जन प्रतिनिधी के कामकाज से, किसी सरकार के कामकाज से और मैं समझता हूँ कि हमारी सरकार भारती जनता पार्टी की इसी रास्ते पर तेजी से आगे बढ़ी है और उसका असर उत्तरप्रदेश के हर कॉंस्ट्विंसी पर होगा और उसी में हमारे नौइडा में भी इसका साफ असर आने वाले समय में दिखेगा तो मेरी ये कोशिश है कि यहाँ पर बुन्यादी सुविधाएं ठीक होनी चाहिए मुनिस्पल फंक्शन स्मूदली और अच्छे से चलते रहे इसके लिए कोई ठोस विवस्था होनी चाहिए अनफॉर्चनेटली इतने सालों के बाद भी नौइडा में ये विवस्थाएं है ये बुनियादी विवस्थाएं हैं नहीं है और जबकि एक वर्ल्ड क्लास सिटी के रूप में इसको डिवलप किया जा सकता है और निश्चित रूप से हम सब लोग मिलकर नौइडा को इस दिशा में आगे बढ़ाएंगे आपने म्यूनिस्पल फंशन के बात की एक बहस चल रही है बड़ी बहस चल रही है कि म्यूनिस्पल कॉर्परेशन बनना चाहिए नौइडा में जो अभी तक नहीं है साथ-साथ में अगर अभी की बात की जाए तो एक बहुत ज्वलत बुद्धा है डंपिंग ग्राउंड का भी जो शायद इसी वज़े से नहीं सुलज भी पा रहा है क्योंकि इसकोई ववस्ता नहीं इस पर आपका विचार क्या है देखें कोई एक ववस्ता तो निश्चित रूप से होनी चाहिए ववस्ता होनी चाहिए ताकि यह municipal functions यह चलते रहे हैं लोगों की जीवन से रोजमर्रक्स के उनके जीवन से यह जुड़ा हुआ विशय है लोगों के स्वास्त से जुड़ा हुआ यह विशय है तो इसलिए इसकी एक ठोस ववस्ता तो होनी ही चाहिए लेकिन और जहां तक रही बात कोई एक ऐसा structure जो खास तोर पे सिर्फ और सिर्फ इस function को देखने के लिए हो यह मैंने मांग की है इस पर एक report भी साशन को भेजी गई है हमारे तीन मंत्रियों का जो समूं था उन्होंने भी उसको कर दिया है अब वो कैसा होगा क्या एक structure होगा लेकिन यह बात ते है कि नोईडा को कोई एक ऐसे structure की आवशकता है और जो नोईडा को आवशकता है वह निश्चित रूप से पूरा करें आपने तीन मंत्री समूं की बात की उसका formation हुआ था बिल्डर बायर समस्या के लिए भी था जिसमें वो देख रहे थे वो समस्या काफी हद तक सोलजने की कोशिश हुई और बहुत सारे उसमें अरचन ने आई अभी की बात की जा तो इच्छे अधिकारियों की एक ब्यूरेक्राइट के बड़ी कमेटी वे बनाई गई है जो पंदरा जुलाई तक इसकी एक तो कहां कमी रहे गई थी कौन सी समस्या है कि ये बिल्डर बायर की समस्या अभी तक स्वाल नहीं हो पार है उसके लिए किस तरह के कदम उठा है देखे ये मामला पिछली सरकारों ने उल्जा कर रखा हुआ था और बहुत ही उसको कॉम्प्लिकेटिट बना दिया था लेकि भी अपनी तरफ से उन्होंने की है मेरे साथ भी एक बड़ा डेलिगेशन उनसे मिला और उसके बाद लगातार मेरी भी चर्चा होती रही है और पहले एक मंत्रियों का समुह भी और फिर एक समिती बना कर इसका और कैसे सॉलूशन निकले क्योंकि इसमें बैंक्स भी है इस हुमारी प्रत्मिकता है तो उसको ध्यान में रखते हुए क्या रास्ता निकल सकता है सरकार इसके लिए प्रतिबद्ध है और कम से कम लगातार सरकार की तरफ से कोशिशें जारी हैं और मैं समझता हूँ कि अगर एक साफ इंटेंशन से और इस सोच के साथ कि बायर्स के के आई योगी सरकार बनी उसके बाद से आप इसले सवा सालों में आप प्रदेश की कानून विवस्ता और नोईडा के कानून विवस्ता हमें किस तरह के सुधार देखते हैं देखे बड़ा राज्य है और इसके लिए हम लोगों ने कहा था कि कुछ समय जरूर चाहिए होगा लेकिन इस स्थिती को हम लोग बदलेंगे और मैं आज कह सकता हूँ कि आज उत्तर प्रदेश के कानून विवस्ता की जो इस्थिती है उसका पूरे देश भर में लोग आप एक्जाम्पल देते हैं कि ऐसे कानून विवस्ता होनी चाहिए जो पहले क्रिमिनल्स और गुंड लगाते गूमते हैं कि हमारी बेल कैंसल करो और दोबारा अंदर चले जाना चाहते हैं ये बड़ा परिवर्तन हमने किया है हमारी सरकार ने किया है और होसले आज गुंडे बदमाशों के पस्थ हैं और उनको यह पता है कि आज कोई सनरक्षन देने वाला नहीं है और पाएंगे उनके खिलाफ भी कड़ी कारिवाई उसमें होगी यह साफ संदिश दिया है और जब इतना क्लियर इंटेंशन जब सरकार का हो तो मैं समझता हूं कि निश्चित रूप से ऐसे तत्व कभी भी अपना सिर नहीं उठा पाएंगे मैं विश्वास के साथ कह सकता हू यह तो बात हो ही मुद्दों की यह आपके विक्तित्व के बारे में भी बहुत कुछ कहा जाता है और समझना जरूरी है मुझे यह याथ है जब आपका विधान सभब में डेबिय हुआ था आपका पहला भाशड था प्रजपाल के अभी भाशड पे बोल रहे थे आपने व हावित है और जब परिवार में इतनी बड़ी लकेर खीची हो और इतना बड़ा केंपरेजन होता हो तो उससे किस तरह का प्रेशर रहता है अब जितनी अपनी चमता रहती है जितनी समझ होती है कोशिश करता हूं कि वह करूं लेकिन एक चीज़ क्लेर है कि जब इश्वर किसी चीज़ को एक आवसर दिया है काम करने के लिए ये रास्ता दिया है मुझे जनता की सेवा करने के लिए तो उसको मैं पूरी इमांदारी के साथ और पूरी मन के साथ मैं वह करता हूं और बस मन में एक यही इक्षा रहती है कि जितनी चमता सोचने समझने की शारे रिक के लिए बढ़ें, देश के हिट के लिए आगे बढ़ें, बस इसी रास्ते पर आगे जाता हूँ और बाकि कोई दबाव नहीं, कोई के उम्मीदें रहते हैं, साथ-साथ में आप संगटन का भी पद्भार संभालते हैं, विभिन जिलों का लगातार दोरा करते रहते हैं, तो कैसे टालमेल बैठता है दोनों चीज़ों के बीच में, दोनों जिम्मादार के बीच में? नहीं लंबा समय होगे, आप संगटन में काम करते हुए, लगातार दौरे करते हुए, उत्तर प्रदेश का मुझे नहीं लगता, कोई भी जिला ऐसा होगा जहां पर कि अभी मैं न जा पाया हूँ, और विधायक के रूप में काम करने का आउसर पिछले एक सवा साल से मिला है कहीं कोई दिकत नहीं महसूस करता, दोनों जगे बहुत आनंद के साथ, और जहां पार्टी बोलती है, वहाँ जो जिम्मेदारी देती है, उसको निभाता हूँ, और अपने शेतर बे आकर, जो जनता की अपेक्षाएं हैं, कोशिश करता हूँ, कि उन अपेक्षाओं पर ख समझता हूँ, उसका समाधान कैसे हो, निस्तारण कैसे हो, उसके लिए प्रयासरत रहता हूँ, एक आखरी सवाल, और चाहता हूँ, जितनी देबाकी से आपने सारे जवाब दी इसका भी दे, पंकत सिंग की राजनितिक महत्योकान चाहें क्या हैं, कहां तक आप जाना चाह मैं बहुत आभारी हूँ, कि आज मैं बहुत कम उम्र से ही इतने बड़े पार्टी का, इतने बड़े प्रदेश का महमंत्री के रूप में काम करने का उसर दिया, और लगातार आज लगभग साथ साल से मैं प्रदेश का महमंत्री के रूप में काम करने का उसर दिया है, गो दिया गया है, नोईडा जैसी कॉंस्ट्वेंसी से पार्टी ने चुनाव लड़ने का उसर दिया, मैं उनके प्रती में आभार विक्त करता हूँ, जो भी जिम्मेदारी दी है, मैं उसको निभाता रहूँगा, और भविश्य में क्या है, ये तो इश्वर का जो आशिरवाद होगा, जो रास्ता होगा, और पार्टी जो तैकरीग, उस पर चलेंगे, कोई बहुत बड़ी महत्वा कांशा लेकर नहीं, एक बहुत सामान्य रूप से अपने कदम में आगे बढ़ाता रहता हूँ, जो भविश्य में होगा, वो निश्चित रूप से पहले से लिखा बहुत बहुत धन्यवाद, बड़ी बेबाके से आपने बातें रखें, सामने रखें, अपनी बातें रखें, धन्यवाद, धन्यवाद, आशी जी